फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। और कैसे हैं आप सब लोग? और जिन लोगों ने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। और यहाँ पर आज है मंडे और अभी जो है मैं बना रही हूँ साबूदाने खिचड़ी। और आज मैं छोटे वाले साबूदाने की खिचड़ी बना रही हूँ, तो ये भी काफ़ी टेस्टी होते हैं, काफ़ी अच्छे होते हैं। जैसे बड़े साबूदाने की खिचड़ी बनती है वैसे ही जो है छोटे साबूदाने की खिचड़ी बनती है। इसको मोती दाना बोलते हैं और इसका टेस्ट है जो काफ़ी अच्छा आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी साबूदाने खिचड़ी है जो बन चुकी है। इसके बाद यहाँ पर मैं रख रही हूँ सबके लिए प्लेट में। में मैं और निकू बैठकर खिचड़ी खा रहे हैं और साथ में मेरा भाई सामने बैठा हुआ है, तो मैं उनसे बातें भी कर रही थी। और इसके बाद यहाँ पर अभी बज रहे हैं शाम के सात, तो आज रात की डिनर में मैं बना रही हूँ काजू करी, साथ में ही lachha paratha. तो आज थोड़ा सा जल्दी बनाना स्टार्ट कर रही हूँ क्योंकि लच्छा पराठे में थोड़ा टाइम लगता है और काजू करी। तो यहाँ पर मैंने सौ ग्राम काजू लिए हैं और इनको जो है बटर में डालकर यहाँ पर कर रही हूँ मैं इनको फ्राई। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन मिनट ही इन काजू को हमें करना है फ्राई। और इसके बाद यहाँ पर ये फ्राई हो चुके हैं तो इन्हें निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। साथ में ही यहाँ पर ऐड करूँगी इसमें देसी घी और साथ में ही आधा मैंने देसी घी लिया है और आधा यहाँ पर लूँगी मैं ऑयल। और यहाँ पर ये गर्म हो चुके हैं तो मैंने डाल दिया यहाँ पर एक चम्मच जीरा, साथ में ही यहाँ पर ऐड करूँगी इसमें चार लौंग और इसके बाद यहाँ पर मैंने डाली है दो हरी इलायची और साथ में ही यहाँ पर डाल दूँगी मैं एक टुकड़ा दालचीनी का। और इन मसालों को जो है हम ऑयल में अच्छे से भुन जाने देंगे जिससे कि मसालों का फ्लेवर तेल में आ जाए। और यहाँ पर दो बड़े प्याज लिए थे, इनका मैंने पेस्ट बना लिया है, तो इसको भी जो है कढ़ाई में कर दूँगी ऐड और इसको जो है हम अच्छे से भून लेंगे। तो ऐसे हमें थोड़ा सा गुलाबी होने तक प्याज को भूनना है। तो प्याज आप देख सकते हैं हमारी यहाँ पर भून चुकी है। और इसके बाद इसमें ऐड करूँगी मैं लहसुन और अदरक का पेस्ट। आप चाहें तो लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ पर जो है ना किस लिया है, तो ये भी जो है मैं ऑयल में ऐड कर दूँगी। और इसको जो है प्याज के संग अच्छे से एक से दो मिनट तक हम भून लेंगे। और इसको भूनने के बाद इसमें ऐड करूँगी मैं कुछ सूखे मसाले। तो यहाँ पर सबसे पहले ऐड करूँगी मैं इसमें एक चम्मच लाल मिर्च और धनिया पाउडर एक चम्मच, और साथ में यहाँ पर मैंने थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दी है और थोड़ा सा यहाँ पर ऐड करूँगी मैं गरम मसाला। और इसके बाद जो है इन मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे और साथ में ही यहाँ पर ऐड करूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो आप देख सकते हैं मसाला यहाँ पर हमारा अच्छे से भुन गया है। और इसके बाद ऐड करूँगी इसमें दो टमाटर का पेस्ट। तो इसको भी जो है हम मसाले के संग अच्छे से भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है।
तो ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है, मसाले ने जो है कढ़ाई छोड़ दी है। और इसके बाद इसमें ऐड करूँगी मैं एक गिलास पानी। तो ग्रेवी आप अपनी अकॉर्डिंग इसमें कम ज़्यादा रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एक बड़ा गिलास पानी जो है इसके अंदर कर दूँगी ऐड। और आप देख ही रहे हैं कि दिन पर दिन जो है परेशानियाँ बढ़ती ही जा रही हैं। तो जीवन में इतना बुरा वक्त भी आएगा मैंने कभी नहीं सोचा था। और लॉकडाउन जो है बढ़ चुका है और अब पता नहीं है कब तक मैं अपने घर जा पाऊँगी, मुझे नहीं समझ आ रहा है। टेंशन जो है दिन पर दिन बढ़ती ही जा रही है।
तो इसमें ऐड।
करूँगी मैं दो बड़े चम्मच मलाई। तो यहाँ पर मैंने ताज़ा मलाई ली है दूध की और उसको थोड़ा सा फेंट लिया है। तो यहाँ पर इसके अंदर कर दी है मैंने मलाई को ऐड। और मलाई को भी जो है हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स और थोड़ी इसे बॉईल होने देंगे एक से दो मिनट के बाद। और यहाँ पर जो काजू मैंने भून के रखे थे उनको भी कर देती हूँ मैं इसमें ऐड। और इसके बाद जो है इसे हम पाँच से सात मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसे बॉईल होने देंगे। आप चाहें तो इसमें कसूरी मेथी ऐड कर सकते हैं, पर अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं थी इसलिए मैंने कसूरी मेथी नहीं डाली। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बन चुकी है मेरी काजू करी। और इसके बाद हम बनाएंगे यहाँ पर lachha paratha. तो मैंने यहाँ पर लिया है गेहूं का आटा। तो यहाँ पर तीन बड़ों तीन कटोरी ये गेहूं का आटा है। साथ में ही इसमें मैंने ऐड कर दिया है एक कप दूध। और इसके बाद इसमें ऐड करूँगी मैं नमक और साथ में ही यहाँ पर ऐड करूँगी मैं इसमें आधा कटोरी ऑयल। और इन सबको जो अच्छे से कर लूँगी मैं मिक्स यहाँ पर। तो यहाँ पर जो lachha paratha है मैं सिर्फ गेहूं के आटे से ही बना रही हूँ, जो कि हेल्दी होते हैं। इसमें मैंने मैदा ऐड नहीं किया है। और इन सबको जो है अच्छे से मिक्स करके इसका आटा गूंद लूँगी मैं। यहाँ पर आटे को मैंने अच्छे से गूंद लिया है। इसके बाद यहाँ पर इसको मैंने एक रूमाल से ढककर जो है दस से पंद्रह मिनट रेस्ट होने के लिए रख दिया है। और यहाँ पर मैंने एक कटोरी में आधा कटोरी ऑयल लिया है और साथ में यहाँ पर तीन बड़े चम्मच इसमें ऐड कर दिया है गेहूं का आटा। और इसका जो है मैंने कर लिया है एक पेस्ट तैयार। और जो आटा गूंदा हुआ था इसको फिर से हम थोड़ा सा मस लेंगे। और इसके बाद चलिए आइए lachha paratha बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक लोई ली है और इसको जो है मैंने बेल लिया है। तो इसे हम रोटी के जैसे ही बेलेंगे। आप साइज़ अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा रोटी से बड़ा साइज़ ले रही हूँ इसका। हमें जो है रोटी की तरह ही बेलना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रोटी मेरी बेल चुकी है। और इसके बाद जो पेस्ट मैंने तैयार किया है उसको जो है अच्छे से पूरी रोटी पर फैला दूंगी। आप चाहें तो यहाँ पर ज़्यादा भी लगा सकते हैं और कम भी। तो यहाँ पर मैं मीडियम ही लगा रही हूँ, ज़्यादा नहीं लगा रही हूँ। और इस पेस्ट को जो है मैंने अच्छे से पूरी रोटी पर लगा दिया है। और इसके बाद यहाँ पर मैंने एक कटर लिया है, पिज़्ज़ा कटर। तो इसकी जो है पतली पतली सी इसकी स्ट्रिप कट करती जाऊंगी। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से जो इसकी कट हो रही हैं। पर जो है रोटी में मैंने पत्थर लगाया हुआ था, इसकी वजह से जो है रोटियां थोड़ी सी उठ रही है बार बार।
तो यहाँ पर ऐसी पतली पतली जो है इसकी मैं लेयर कट कर लूँगी और देख सकते हैं यहाँ पर मैंने सारी लेयर कट कर ली है और इसके बाद जो है इसे अच्छे से अब मैं कर लूँगी। सारी लेयर को एक साथ मिक्स कर लूँगी और मिक्स करने के बाद अब इसे जो है मैं एक लोई का आकार दे दूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी लोई तैयार है और यहाँ पर इतनी मैंने lachha paratha की लोइयाँ जो है तैयार कर ली हैं और इसके बाद इनको जो है मैं फ्रिज में रख दूँगी आधे घंटे के लिए। तो आप इसे पहले से बनाकर रख सकते हैं और आधा घंटा हो चुका है तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से सेट हो गई हैं। चलिए अब लच्छा पराठे की जो हम बेल लेते हैं तो यहाँ पर मैंने एक पन्नी ली है और पन्नी में को मैंने अच्छे से धो लिया था और कट कर लिया। ये नॉर्मल है जो कपड़ों में आती है, मैंने वही पन्नी यूज़ कर रही हूँ। और इसके बाद इस पराठे को जो है हल्के हाथों से मैं बेलूँगी बेलन से, तो जिससे कि जो हमारे पराठे की लेयर है वो अच्छे दिखे पराठे पर। तो यहाँ पर जो है मैंने पराठे को बेल लिया है और मैंने इसका साइज़ जो है ज़्यादा बड़ा नहीं रखा है, मीडियम साइज़ है। और इसके बाद आइए चलिए इसको अब मैं डाल देती हूँ तवे पर। तो ये नॉर्मल रोटी का तवा है जिस पर हम रोटी बनाते हैं, उसी पर जो है मैं पराठे को सेक लूँगी। और यहाँ पर अलट पलटने के बाद दोनों तरफ से लगा दूँगी मैं घी। आप चाहें तो घी लगा सकते हैं या ऑयल लगा सकते हैं, तो मैं यहाँ पर ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। और इसको जो है हम धीमी आंच पर अच्छे से सेंक लेंगे। और आप देख सकते हैं पराठा हमारा यहाँ सिकता जा रहा है, तो लेयर जो है अच्छे से दिख रही हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए इसकी लेयर काफ़ी अच्छी दिख रही है क्योंकि ये गेहूँ से बनाया है इसलिए थोड़ा सा पराठा ऐसा दिख रहा है। अगर हम जो है मैदे से बनाएंगे तो ये ज़्यादा अच्छा दिखता, पर हेल्थ के लिए गेहूँ अच्छा होता है, इसलिए जो है मैं है गेहूँ के ही पराठे बना रही हूँ। और आप देख सकते हैं अधिकतर लेयर इसकी उठ के आ रही हैं और पराठा यहाँ मेरा सिक चुका है। तो आप देख सकते हैं ये मेरा lachha paratha बनकर तैयार है और ये देखने में जितना यम्मी है खाने में उतना ही टेस्टी भी है। तो ये मेरा lachha paratha बनाकर बनकर हो गया है तैयार। और इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं टिक्कू मम्मी के साथ कर रहा है यहाँ पर पूजा, तो उसे काफ़ी अच्छा लग रहा है और कितने आराम से वो बैठा हुआ है। में मैं बनाती जा रही हूँ पराठे, साथ में ही मम्मी पापा और भाई बैठकर खा रहे हैं खाना। तो हमारे यहाँ पर ऐसे ही खाना खाते हैं, गरम-गरम बनाते जाते हैं और साथ में ही खाते जाते हैं। तो इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं दो तवे पर पराठे बना रही हूँ जिससे कि जल्दी बनते जाएं। तो यहाँ पर यह है मेरा खाना, तो काजू करी और साथ में ही lachha paratha. तो और मैं यहाँ पर बैठकर नी टिक्कू के साथ खा रही हूँ खाना। तो टिक्कू को भी जो है हमारा lachha paratha काफ़ी पसंद आया था और निक्कू ने जो है पहले ही खाना खा लिया था। तो मेरे कुछ सब्सक्राइबर हैं यहाँ पर हरमनप्रीत कौर जी हैं, जिनका बर्थडे था पंद्रह अप्रैल को तो wish you many many happy returns of the day. और साथ में ही यहाँ पर गुड्डन जी हैं, जिनका भी पंद्रह अप्रैल को हैप्पी बर्थडे था तो wish you many many happy returns of the day Guddan ji. और साथ में ही यहाँ पर मेरी एक सब्सक्राइबर हैं जिम्मी प्रजापत, जिनका नाम दीपा प्रजापत है तो wish you many many happy anniversary both of you. तो इनकी जो है तेरह अप्रैल को मैरिज एनिवर्सरी थी और साथ में ही यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों भांजे बैठकर अपने मामा के साथ देख रहे हैं टिकटॉक। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर आज के इस ब्लॉग को करती हूँ यहीं पर एंड। और आपको आज का मेरा ये ब्लॉग पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में ही अपने अच्छे अच्छे कमेंट्स मेरे साथ शेयर कीजिएगा।